जय हिंद दोस्तों, welcome back to Army Boy YouTube channel. आज हम आर्मी के टॉप 30 मिक्सिंग प्रश्नों का टेस्ट लगाएंगे जो कि आपकी आर्मी एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। याद रखें, सेशन आर्मी के सभी ट्रेड के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज हम जीके में स्टैटिक जीके के टॉप 30 मिक्सिंग प्रश्नों का टेस्ट लगाएंगे। स्टैटिक जीके क्लास नंबर 6 होगी, जिसमें आपके लिए जो टारगेट रहेगा 28 क्वेश्चन का आपके लिए टारगेट रहेगा। तो ये सभी 28 क्वेश्चन या फिर सभी 30 के 30 प्रश्न जो हैं आपके आर्मी एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से। और अब तक आप दोस्तों वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, वीडियो को शेयर कर दो और टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। क्वेश्चन नंबर 1 है, जवाहर सुरंग किस राज्य में या किस राज्य प्रदेश में स्थित है? In which state is the Jawahar tunnel located? Option आपके हिमाचल प्रदेश, जम्मू कश्मीर, उत्तराखंड या फिर इनमें से कोई नहीं। जवाहर सुरंग किस राज्य में स्थित है? राइट आंसर क्या रहेगा? जे एंड के यानी जम्मू कश्मीर दोस्तों इसका राइट आंसर रहेगा option number B. Question number 2 आपके सामने, शक्ति स्थल कहां पर स्थित है? शक्ति स्थल कहां पर स्थित है? Where is Shakti Sthal located? Allahabad, Lucknow, Delhi या फिर पटना। पहला क्वेश्चन होमवर्क आपके लिए आज मैं करीबन 50 क्वेश्चन आपको करवाऊंगा 30 क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन आपके लिए है कि शक्ति स्थल किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? शक्ति स्थल जो है किस व्यक्ति का समाधि स्थल है? और शक्ति स्थल आपका पिछले साल पूछा गया था मेरे ख्याल से कि शक्ति स्थल कहां पर स्थित है, ये आपका दिल्ली में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 3 आपके सामने, डायमंड हार्बर और सॉल्ट लेक सिटी कहां पर स्थित है? डायमंड हार्बर और सॉल्ट लेक सिटी कहां पर स्थित है? Where is the Diamond Harbour and Salt Lake City located? Kolkata, Mumbai, Chennai या फिर कैलिफोर्निया। तो डायमंड हार्बर आपने सुना होगा, कैलिफोर्निया में हो ही नहीं सकता। तो भारत के किस राज्य में पड़ता है? भारत के कोलकाता नगर में जो है आपका डायमंड हार्बर और सॉल्ट लेक सिटी स्थित है। क्वेश्चन नंबर 4 आपके सामने, भारत के दक्षिणी छोर को क्या कहा जाता है? What is the southern end of India called? Bharat का जो साउथर्न एंड यानी दक्षिणी छोर है, दक्षिणी ठीक है, जो दक्षिणी अंतिम छोर है उसे किस नाम से जाना जाता है? कन्याकुमारी, Indira Point, Rameswaram, Cape Comorin. Cape Comorin. जल्दी से बताइए भारत के दक्षिणी छोर को किस नाम से जाना जाता है? बिल्कुल सही, किस नाम से? इंदिरा पॉइंट के नाम से जाना जाता है, Indira Point. Option number B right रहेगा। साथ में दोस्तों the army boy YouTube channel आप सभी के लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट लेके आया है। Army Boy यूट्यूब आप सभी के लिए स्पेशल ई बुक लाया है, जिसमें आपको 20 ओरिजिनल क्वेश्चन पेपर, 20 model test paper hard और नॉर्मल लेवल के, साथ में आपको 3000 एमसीक्यू क्वेश्चन और साथ में आपको जो है 1000 एमसीक्यू क्वेश्चन भी मिलेंगे। ये सभी आपके topic wise one liner question रहेंगे। ये सभी आपको जो है ओनली निन्यानवे रुपये में मिलेगा। आपको पीडीएफ लेने के लिए या ई बुक लेने के लिए क्या करना होगा, आपको जो हमें पेमेंट करनी होगी इस नंबर पर। चाहे आप पेमेंट फ़ोन पे, पेटीएम, यूपीआई कहीं से भी कर सकते हो। अगर आपको ई बुक से रिलेटेड कोई भी जानकारी चाहिए होगी तो आप हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन नंबर पांच आपके सामने इस प्रकार से है। क्वेश्चन है, बीबी का मकबरा कहां पर स्थित है? बीबी का मकबरा कहां पर स्थित है? और आपके लिए यहां से भी एक क्वेश्चन बनके आता है, बीबी के मकबरे का निर्माण जो है किसके द्वारा करवाया गया था? जल्दी से कमेंट बॉक्स में इसका राइट आंसर बताइए। वेयर is बीबी का मकबरा लोकेटेड? फतेहपुर सीकरी, औरंगाबाद, हैदराबाद या फिर जौनपुर। जल्दी से दोस्तों राइट आंसर बताइए, राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल से ऑप्शन नंबर बी औरंगाबाद जो है इसका राइट आंसर रहेगा। बीबी का मकबरा कहां पर स्थित है? औरंगाबाद में स्थित है। क्वेश्चन नंबर छह आपके सामने, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र किस स्थान पर स्थित है? Where is the Vikram Sarabhai space centre located? Sriharikota, Trivandrum farm या फिर बेंगलुरु। जल्दी से बताइए राइट आंसर। तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी दोस्तों राइट आंसर रहेगा, त्रिवेंद्रमपुरम में, ठीक है, त्रिवेंद्रम में आपका स्थित है। विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र जो है ये त्रिवेंद्रम में स्थित है। क्वेश्चन नंबर सात है, भारत का सबसे पुराना स्मारक कौन सा है? आप क्वेश्चन थोड़े से ध्यान से पढ़े और ध्यान से इसका आंसर देना। भारत का सबसे पुराना स्मारक कौन सा है? ओल्डेस्ट मोमेंट, ठीक है, moment in India. Qutub Minar, Taj Mahal, Khajuraho या फिर अजंता की गुफाएं। या इन ऑप्शन में सबसे पुराना स्मारक कौन सा है? राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर रहेगा, अजंता की गुफाएं जो है ये सबसे पुरानी स्मारक है। इन ऑप्शन में डिपेंड करता है। क्वेश्चन नंबर आठ है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से किस शहर में, यहां थोड़ा सही कर लें, किस शहर में जंतर मंतर का निर्माण सवाई जयसिंह द्वारा नहीं करवाया गया था? यानी इनमें से कौन सा ऑप्शन है जहां पर जंतर मंतर का निर्माण जो है किसके द्वारा नहीं करवाया गया था? सवाई जयसिंह द्वारा नहीं करवाया गया था। दिल्ली, पटना, जयपुर या फिर Ujjain. In which of the following cities Jantar Mantar was not built by Sawai Jai Singh? तो राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर रहेगा। दिल्ली में जंतर मंतर स्थित है, जयपुर में जंतर मंतर स्थित है और उज्जैन में जंतर मंतर स्थित है। ये तीन जंतर मंतर का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? सवाई, किसके द्वारा? सवाई जय सिंह, ठीक है, सवाई जयसिंह द्वारा इसका निर्माण करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर नाइन है, सत्याग्रह आश्रम का असली नाम क्या है? What is the real name of Satyagraha Ashram? Ahimsa Ashram, Gandhidham Ashram, Sabarmati Ashram या फिर गांधी आश्रम। सत्याग्रह आश्रम का असली नाम क्या है? साबरमती आश्रम। साबरमती आश्रम को दूसरे नाम से किस तरह से जाना जाता है? सत्याग्रह आश्रम भी जाना जाता है। इस तरह भी एग्जामिनर आपसे क्वेश्चन से पूछ सकता है। क्वेश्चन नंबर दस है, बुलंद दरवाजा का निर्माण किसने करवाया था? बुलंद दरवाजे का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? अकबर, औरंगजेब, शाहजहां या फिर Jahangir. Who build the Buland Darwaza? Right answer क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, फतेहपुर सिकरी का निर्माण किसने करवाया था? फतेहपुर सिकरी आपका पूछे तो राइट आंसर रहेगा अकबर। फतेहपुर सिकरी में क्या स्थित है? फतेहपुर सिकरी में आपका बुलंद दरवाजा स्थित है, तो क्या आंसर रहेगा? अकबर इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बारह, दिल्ली की जामा मस्जिद किसने बनाई थी? दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? कुतुबुद्दीन ऐबक, अकबर, जहांगीर या फिर Shahjahan. Who build the Delhi Jama Masjid? Right answer क्या रहेगा? राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, शाहजहां द्वारा जो है दिल्ली की जामा मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर तेरह है, लॉर्ड कर्जन द्वारा निर्मित विक्टोरिया मेमोरियल डैश शहर में स्थित है। The Victoria Memorial built by Lord Curzon is located in dash city. Victoria Memorial इसका निर्माण किसके द्वारा कराया गया था? लॉर्ड कर्जन द्वारा। और ये कहां पर स्थित है? दिल्ली, जयपुर, कोलकाता या फिर मुंबई। राइट आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन नंबर सी कोलकाता इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह है, दिल्ली स्थित लाल किले का निर्माण किसने करवाया था? दिल्ली में स्थित लाल किले का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? Who build the Red Fort in Delhi? Babur, Humayun, Akbar या फिर शाहजहां। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, शाहजहां द्वारा जो है दिल्ली में स्थित लाल किले का निर्माण करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, आगरा स्थित लाल किले किसने बनाया था? आगरा में जो लाल किला है इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? ऑप्शन आपके अकबर, जहांगीर, शाहजहां या फिर Aurangzeb. Who build the Red Fort at Agra? Right answer रहेगा ऑप्शन नंबर ए अकबर। ठीक है, अकबर इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह है, जयपुर में स्थित हवा महल का निर्माण किसने करवाया था? जयपुर में आपका क्या स्थित है? जंतर मंतर स्थित है। और यहाँ पर एक और पूछता है, हवा महल का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? ऑप्शन आपके रावल जैसल, सवाई प्रताप सिंह, चित्रांगद मौर्य या Rawal Ratan Singh. Who build the Hawai Mahal located in Jaipur? Right answer रहेगा option number B Sawai Jaisi Pratap या फिर सवाई प्रताप सिंह द्वारा जो है जंतर मंतर का, माफ करें, हवाई महल का, हा फिर हवा महल का निर्माण करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर सत्रह है, शांति निकेतन की स्थापना किसने करी थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पिछले क्वेश्चन वर्ष क्वेश्चन पूछा जा चुका है। शांति निकेतन की स्थापना किसने करी थी? Who founded the Shanti Niketan? Satyendra Nath Banerjee, Rabindranath Tagore, Dadabhai Naoroji या फिर देवेंद्र राठौर। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, बिल्कुल सही, रविंद्रनाथ टैगोर द्वारा शांति निकेतन की स्थापना करवाई गई थी। क्वेश्चन नंबर अठारह है, निम्नलिखित राज्यों में से किस में श्रीहरिकोटा स्थित है? यानी किस राज्य में आपका श्रीहरिकोटा स्थित है? In which of the following states Sriharikota is situated या फिर लोकेटेड? आंध्र प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र या फिर तमिलनाडु। आंसर मैच करें ऑप्शन नंबर ए आंध्र प्रदेश यानी एपी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, प्रसिद्ध एलिफेंटा गुफाएं कहाँ स्थित है? एलिफेंटा की गुफाएं जो है ये कहाँ पर स्थित है? नासिक के समीप, मुंबई के समीप, हैदराबाद के समीप या फिर गोवा के समीप। तो कहाँ पर स्थित है? ये आपकी मुंबई यानी महाराष्ट्र में पड़ती हैं और मुंबई के समीप ये आपकी पड़ती हैं। क्वेश्चन नंबर बीस है, पुष्कर झील कहाँ पर स्थित है? Where is Pushkar lake located? Pushkar झील कहाँ पर स्थित है, किस राज्य में है? राजस्थान, उत्तर प्रदेश, पंजाब या फिर जम्मू कश्मीर। राइट आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल से ऑप्शन नंबर ए जो है राजस्थान इसका राइट आंसर रहेगा दोस्तों। <coughs> चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, गिर वन किसके लिए प्रसिद्ध है? गिर वन है क्या, ये कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। पार्क है या फिर पर, जीव वन्य अभयारण्य है या फिर इनमें से कुछ नहीं, या फिर इनमें से कुछ और है। ठीक है, आपको बताना है गिर वन जो है इनमें से, माफ करें, क्या है, और गिर वन जो है किसके लिए प्रसिद्ध है। What is Gir forest famous for? Singh sanctuary, हिरण पार्क, बाघ सेंचुरी, इनमें से कोई नहीं। तो गिर वन जो है ये किसके लिए जाना जाता है? सिंह सेंचुरी यानी शेरों के लिए, सिंह यानी शेरों के लिए ये जाना जाता है। अब एक क्वेश्चन यहां से एक और बन के आता है, गिर वन जीव जो है या फिर गिर वन जो है ये कहां पर स्थित है, कहां यानी किस राज्य में स्थित है, ये कमेंट बॉक्स में आपको बताना है। जितने भी क्वेश्चन पूछते हैं यहां से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आए हुए हैं, सभी नॉर्मल से क्वेश्चन है, आपको कमेंट बॉक्स में आंसर जरूर बताना है। क्वेश्चन नंबर 22 आपके सामने, कौन सा स्थान भारत का स्विट्जरलैंड कहलाता है? Which place is called the Switzerland of India? Option आपका एक है कौसाली, कौसाली, ठीक है, यहां थोड़ा सा सही कर लें, <clears throat> यहां आपका कौसाली होगा। Option number B Ooty, option number C Varaj, या इनमें से कोई नहीं। और ये क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क रहेगा, ठीक है, होमवर्क रहेगा, कमेंट बॉक्स में इसका जरूर आंसर बताना है। क्वेश्चन नंबर 23 है, चित्तौड़गढ़ के दुर्ग में विजय स्तंभ का निर्माण किसने करवाया है? चित्तौड़गढ़ या फिर सीधा पूछे विजय स्तंभ कहां पर स्थित है? चित्तौड़गढ़ दुर्ग में है। और ये इसका निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? Rana Sanga, Rana Ratan Singh, Rana Hamirdev, Rana Kumbha. Who build the victory pillar in the fort of Chittorgarh? Right answer क्या रहेगा? विजय स्तंभ का निर्माण जो है राणा कुंभा द्वारा करवाया गया था। ऑप्शन नंबर डी दोस्तों राइट रहेगा। क्वेश्चन नंबर 24, भारत में नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? बहुत बार करवा चुका हूं, उतना ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। In state, in which state is the Nalanda university located in India? Paschim Bengal, Bihar, Odisha, Uttar Pradesh. बिल्कुल सही आंसर बताया सभी ने। इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर बी, बिहार में स्थित है। क्वेश्चन नंबर 25 है, मुंबई में गेटवे ऑफ इंडिया की आधारशिला किस वर्ष रखी गई थी? In which year the foundation stone of Gateway of India was laid in Mumbai? 1905, 1900 में, 1913 में या फिर 1928 में। मुंबई में स्थित गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण या फिर आधारशिला कब हुई थी? कब हुई थी? 1905 में हुई थी। क्वेश्चन नंबर 26 है, प्रसिद्ध विक्टोरिया टर्मिनल स्टेशन या फिर उसे वर्तमान में छत्रपति शिवाजी टर्मिनस के नाम से जाना जाता है, जो कि मुंबई में स्थित है। ठीक है, कहां पर? मुंबई में स्थित है। ये किस समय बनाई गई थी? प्रसिद्ध विक्टोरिया टर्मिनस स्टेशन मुंबई में किस समय बनाया गया था? वर्तमान में किस नाम से? छत्रपति शिवाजी टर्मिनस मुंबई में कब बनाई गई थी? ऑप्शन आपके 1878 से 1888, 1843 से 1844, 1866 से 1867, अठारह उन्नीस सौ ग्यारह से 1912। राइट आंसर क्या रहेगा? इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर ए, 1878 से लेकर 1888, यानी कितने? 10 सालों में। ठीक है, कितने? 10 सालों में जो है विक्टोरिया टर्मिनल स्टेशन या फिर छत्रपति शिवाजी टर्मिनस निर्माण करवाया गया था। क्वेश्चन नंबर 27 है, विश्व की सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप बिहार में कहां पर स्थित है? विश्व शांति स्तूप, ठीक है, विश्व शांति स्तूप जो है ये बिहार के कौन से स्थान पर स्थित है? Where is the world highest now Vishwa Shanti Stupa located in Bihar? Vaishali, Nalanda, Rajgir या फिर पटना। कहां पर स्थित है? तो राइट आंसर मैच करो जल्दी से। राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर सी, राजगीर। तो राजगीर जो आपको बताना है, राजगीर जो है कौन से व्यक्ति से संबंधित स्थान है? महात्मा बुद्ध, स्वामी महावीर जैन या इनमें से कोई नहीं? किस व्यक्ति से संबंधित है आपको कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, उज्जैन का प्राचीन काल में नाम क्या था? उज्जैन का प्राचीन काल में नाम क्या था? तक्षशिला, अवंतिका, इंद्रप्रस्थ या इनमें से कोई नहीं। What is the name of Ujjain in ancient time? तो क्या था? अवंतिका जो था उज्जैन का पुराना नाम था। क्वेश्चन नंबर 29 है, रामकृष्ण परमहंस की स्थापना जो है किसने की थी? रामकृष्ण मिशन की स्थापना जो है, माफ करें फिर से गलत बोल दिया क्वेश्चन, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने करी थी? रामकृष्ण परमहंस जो थे ये किसके गुरु माने जाते हैं? स्वामी विवेकानंद के गुरु माने जाते हैं और इन्हीं की याद में इन्होंने जो है रामकृष्ण मिशन की स्थापना करी थी। किसने करी थी? स्वामी विवेकानंद ने जो है रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब करी थी? ये आपके लिए क्वेश्चन है, जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताइए। क्वेश्चन नंबर तीस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारत की सिलिकॉन घाटी कहां पर स्थित है? भारत की सिलिकॉन घाटी कहां पर स्थित है? Where is the Silicon Valley of India located? Hyderabad, Srinagar, Dehradun या फिर बेंगलुरु। राइट आंसर क्या रहेगा? तो राइट आंसर मैच करें, इसका रहेगा ऑप्शन नंबर डी। कहां पर स्थित है? बेंगलुरु में आपकी सिलिकॉन घाटी स्थित है। अब जल्दी से बताइए तीस में से आपके कितने क्वेश्चन थे? बीस ट्वेंटी के प्लीज स्थित है। तो बीस से करीबन आपको क्वेश्चन या दस से क्वेश्चन आपको बता चुका हूँ, दस के करीब आपसे क्वेश्चन पूछे हुए हैं। एक क्वेश्चन आपके लिए होमवर्क है, जरूर बताएं जितने भी क्वेश्चन आपको आते हैं, जितना भी स्कोर आपका रहता है कमेंट बॉक्स में जरूर बताना है। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में बताना है। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करना है और बताना, या फिर मेरी आपको कोई भी जानकारी चाहिए होगी तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे कर सकते हो। ई बुक चाहिए होगी तो व्हाट्सएप कर सकते हो। बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। मिलते हैं एक और शानदार वीडियो, तब तक अपने ख्याल रखें, अपने घर वालों का ख्याल रखें। जय हिंद, जय भारत।